हेलो फ्रेंड, मैं हूं निशा और स्वागत है आपका helping life tips में। डिलीवरी के बाद हर महिला अपने बेबी के रंग रूप और वजन का बहुत ध्यान रखती है। सभी पेरेंट्स चाहते हैं कि उनके बच्चे का रंग साफ हो और अगर उनके बच्चे का रंग सांवला होता है तो माँ अलग-अलग नुस्खे अपनाती है बच्चे का रंग साफ करने के लिए। तो आज की वीडियो में हम कुछ ऐसे घरेलू नुस्खों के बारे में जानेंगे जो आपके बेबी का रंग साफ करने में आपकी हेल्प करेगा। लेकिन उससे पहले हम ये जानते हैं कि बेबी का रंग काला या सांवला क्यों होता है। तो बेबी के त्वचा का रंग उसकी त्वचा में उपस्थित मेलानिन की मात्रा पर निर्भर करता है और यह मेलानिन की मात्रा जीन्स पर निर्भर करती है। शिशु के शरीर में मेलानिन की मात्रा अधिक होने पर उसका रंग गहरा या सांवला होता है और मेलानिन की मात्रा कम होने पर बेबी का रंग गोरा होता है। जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है उसका रंग भी चेंज होता है। उसका वास्तविक रंग आने में डेढ़ से दो साल लग जाते हैं। अब आपके मन में ये सवाल ज़रूर होगा कि क्या त्वचा का रंग बदलना संभव है? तो इसका जवाब है नहीं, त्वचा के नेचुरल कलर को बदला नहीं जा सकता है, लेकिन आप कुछ उपायों को करके उसके रंग को काफ़ी हद तक साफ जरूर कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं उन उपायों के बारे में। पहला है, बेबी का हल्के गर्म तेल से मालिश करें। जब आप हल्के गर्म तेल से बेबी की मालिश करते हैं तो यह कई रोगों से बचाने में आपकी हेल्प करेगा। तेल में आप नारियल तेल, आलमंड ऑयल या ऑलिव ऑयल का उपयोग कर सकती हैं। नहलाने से पहले शिशु की मालिश हल्के गुनगुने तेल से करने से स्किन का कलर तो साफ होता ही है, साथ ही स्किन स्वस्थ रहती है। दूसरा है बेसन का उपटन। बेसन डेड स्किन को अलग करके त्वचा को साफ करता है। बेसन में कच्चा दूध और थोड़ी सी हल्दी मिलाकर बेबी को नहाने से पहले लगाएं। 10-15 मिनट लगाने के बाद इसे कॉटन के कपड़े से साफ कर लें, फिर शिशु को नहलाएं। तीसरा, फलों में एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इंफ्लामेटरी गुण होते हैं जो त्वचा के लिए बहुत लाभदायक होते हैं। इसलिए आप ताज़े फलों का रस बेबी की त्वचा पर अप्लाई कर सकती हैं, जिससे स्किन कलर साफ होता है और उसमें चमक आती है। जैसे आप टमाटर के पल्प में दही मिलाकर शिशु की मालिश कर सकती हैं। चौथा है, शिशु की त्वचा नाजुक होती है, उन पर केमिकल युक्त साबुन, शैम्पू, मॉइस्चराइजर का इस्तेमाल आपको नहीं करना है। इसके अलावा दूध की मलाई में थोड़ी सी हल्दी मिलाकर बेबी का मसाज कर सकती हैं। पांचवा है ओटमील स्क्रब। ओटमील स्क्रब बनाने के लिए दो चम्मच ओटमील में थोड़ा गुनगुना पानी और शहद मिलाकर पेस्ट बना लें। अब इस पेस्ट को हल्के हाथों से बेबी के स्किन पर लगाएं और उसके बाद नहला दें।
ओटमील में उपस्थित एमिनो एसिड शिशु की त्वचा के रंग को साफ करने में हेल्प करता है। नंबर सिक्स, अगर शिशु के स्किन पर रैशेज हैं, खुजली या जलन हो रही है तो आप एलोवेरा जेल का इस्तेमाल कर सकती हैं। एलोवेरा जेल में आप बेसन, दही, शहद या नारियल तेल भी मिलाकर यूज कर सकती हैं। सातवां है न्यू बॉर्न बेबी को गुनगुने पानी से नहलाना है। आठवां, आपको शिशु को सनबाथ देना है। शिशु को छः महीने तक सूर्योदय के समय सूर्य के प्रकाश में ले जाएं, जिससे उन्हें विटामिन डी मिल सके, लेकिन ज़्यादा देर तक धूप में न रखें। विटामिन डी त्वचा में होने वाले बैक्टीरिया और उससे होने वाले इन्फेक्शन को दूर करने में मदद करता है। नौवां सबसे इम्पॉर्टेंट उपाय जो आप कर सकती हैं, चंदन, हल्दी और केसर को दूध में मिलाकर लेप बनाएं। इसे बेबी की स्किन पर लगाएं, इससे बेबी की स्किन में निखार आ जाएगा। तो ये थे कुछ घरेलू उपाय जो आप बेबी के रंग को साफ करने के लिए इस्तेमाल कर सकती हैं। आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई है तो इसे लाइक करें, फ्रेंड के साथ शेयर करें और हाँ, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। Thank you.